आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा आज का क्वेश्चन है, क्या दिया जा रहा है क्वेश्चन में? The IUPAC name of anisole is, ठीक है, anisole का जो IUPAC नेम होगा वो हमको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो anisole का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा हो जाएगा यहाँ पर, ये है बेंजीन रिंग, और बेंजीन रिंग पर क्या ग्रुप लगा होता है, ओ सी एस थ्री, ठीक है, ऐसा ग्रुप जो है लगा होता है, इसी को बोला जाता है anisole, ठीक है, क्या बोला जाता है, anisole. अब इसका जो है हमें लिखना है IUPAC नेम, ठीक है, क्या लिखना है, IUPAC नेम जो है हमको लिखना। अब ये कैसे लिखा जाएगा, यहाँ देखो ये एक जो है एरिल रिंग है, मतलब बेंजीन रिंग है, और ये जो है ये आपका मेथिल ग्रुप है, बीच में लगा हुआ है ओ, ठीक है। जब ओ आता है तो ये बिलोंग करता है ईथर की फैमिली से, ठीक है, किसकी फैमिली हो गई, ईथर की फैमिली से बिलोंग करता है। और ईथर की फैमिली में जो छोटा वाला होता है, ठीक है, यहाँ पर जो है ये सी एच थ्री ग्रुप जो है छोटा है, और बेंजीन वाला जो है ये आपका क्या हो जाएगा, सी सिक्स एच फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो छोटे वाले को जो है एल्कोक्सी लिखा जाता है और जो बड़ा वाला है उसको एल्केन। तो ईथर का जो आपका नाम लिखा जाता है वो कैसा लिखा जाता है, एल्कोक्सी एल्केन में जो है लिखा जाता है, ठीक है। तो इसका जो IUPAC नेम हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, मिथॉक्सी, ठीक है, और क्या हो जाएगा आपका बेंजीन। तो मिथॉक्सी बेंजीन जो है इसका IUPAC नेम है anisole का, और मिथॉक्सी बेंजीन जो है ये आपके किस में है, ऑप्शन नंबर थर्ड में। So option third is the correct answer for this question, ठीक, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।